तो EVM जो है इस 21वीं सदी का सबसे बड़ा फ्रॉड है।
सच ये है कि लोगों का भरोसा EVM के प्रति अब ख़त्म हो रहा है। मैं समझता हूँ अगर जनता ज़्यादातर अगर ये चाहती है कि बैलेट पेपर से चुनाव हो तो बैलेट पेपर से होना चाहिए।
यहाँ जब पूरे सरकारी डेटा हैक हो जा रहा है, आंकड़े सरकार के पूरे आपने देखा वो हैक हो गया, पूरा कंप्यूटर हैक कर लेता है पूरा, सरकार की सरकारी हैक हो जाती है। तो ये चिप कौन सी बड़ी बात है जहाँ पे कि पॉपुलेशन इस एटी परसेंट जो है वो पढ़ा लिखा नहीं है, तो उसको क्या पता है यहाँ पे सरकारी लोग भी कैसे काम किए वो भी हम जानते हैं।
जिन सीटों पर जो महागठबंधन या गठबंधन के रैलियाँ हो रही थी, वहाँ लोगों को पैर रखने का जगह नहीं था। जहाँ पर ये भारतीय जनता पार्टी के लोगों को लोग नहीं मिल रहे थे। सोनीपत जैसे लोग जगह पे प्रधानमंत्री का जो रैली है उसमें खाली कुर्सियाँ केवल थी। तो वाकई में ये चुनाव आयोग तो सही बोल रहा है कि भूत प्रेत आके वोट दिए क्या?
और इसलिए EVM में हमारी आस्था नहीं है और इसके खिलाफ हम लोग एक आंदोलन चला रहे हैं। आठ तारीख को पूरे देश के तमाम लोगों से अपील है, जहाँ जो हों जिनको लगता है कि उनके वोट के साथ हेरा फेरी हुई है, मोबिलाइज कीजिए और एक कैंडल मार्च छः से आठ आप चलाइए।
मीडिया कह रहा है कि पहले तो मोदी लहर थी, अब मोदी सुनामी आ गई है। 2019 में एक बड़ा बहुमत के साथ बीजेपी फिर से सरकार बना रही है। इसके रुझान भी देखने को मिल रहे हैं। कहीं पर मुसलमान मारे जा रहे हैं, कहीं पर पिछड़ों को टारगेट किया जा रहा है, कहीं पर दलितों को निशाना बनाया जा रहा है, तो कहीं संस्थानिक हत्या हो रही है। मतलब लग रहा है कि वो लहर सुनामी के रूप में तब्दील हो गई। लेकिन ये लहर सुनामी बनने के बीच की जो चुनावी प्रक्रिया हुई उसमें सवाल उठ रहा है चुनाव आयोग की भूमिका पर, EVM पर, समूची मशीनरी पर। इन्हीं मुद्दों पर हमसे बातचीत करने के लिए हैं दिल्ली सरकार में मंत्री राजेंद्र पाल गौतम जी, सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर रतनलाल जी और सामाजिक कार्यकर्ता सूरज मंडल। हम क्योंकि 2019 का चुनाव हो चुका है, अब नई सरकार का गठन भी हो चुका है और सबसे बड़ी खबर कि अमित शाह गृह मंत्री बन चुके हैं, देश के नियम कानून और कानून व्यवस्था तमाम चीज़ें संभालेंगे। इस सरकार के गठन से पहले हम ये बात कर लें, क्या ये लोगों के विश्वास से आई सरकार है या फिर अभी लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा कि सब कैसे हो गया? अभी 10 दिन से सब लोग सोच रहे हैं कि इतना बड़ा बहुमत कैसे आ गया। क्या यकीन कर लिया है, मीडिया ने करवा दिया या नहीं?
इतना बड़ा चुप्पी अगर है, इतने बड़े सुनामी के बाद अगर कहीं उत्सव नहीं है, चुप्पी है और लगातार लोग सवाल उठा रहे हैं, तो इसका मतलब there is something wrong. मतलब है ना कि लोग कहीं उत्सव आपने देखा है, सरकार बन भी गई तो कहीं कुछ नहीं दिख रहा है। तो ये सुनामी है कि क्या है? ये तो सुनामी भी आता है तो सुनामी भी परमानेंट नहीं रहता ना, पानी ऊपर खड़ा ऐसे थोड़ी रहता है, सुनामी ख़त्म भी होता है। तो जो आंकड़े आए हैं, चाहे दो क्विंट का, बहुत सारे अखबारों का है और सोशल मीडिया ने दिखाया है ये कैसे टेंपू पे तो रिक्शे पे तो प्राइवेट बस में जो घूम रहा है तमाम, और इलेक्शन कमिश्नर कह रहे हैं कि भूत प्रेत ने वोट दिया।
तो तमाम चीज़ों को देखते हुए लग रहा है कि EVM जो है वो संदेहास्पद है। हम्म, और इसलिए EVM में हमारी आस्था नहीं है और इसके खिलाफ हम लोग एक आंदोलन चला रहे हैं। आठ तारीख को पूरे देश के तमाम लोगों से अपील है, जहाँ जो हों जिनको लगता है कि उनके वोट के साथ हेरा फेरी हुई है, मोबिलाइज कीजिए और एक कैंडल मार्च छः से आठ आप चलाइए कि भाई ये लोग सबसे बड़ा लोकशाही है तो हमें भी ऑप्शन चाहिए। भाई पोस्टल पोस्टल बैलेट जाता है तो हम अगर कागज़ पे देना चाहते हैं वोट तो हमको इलेक्शन कमीशन कैसे डिक्टेट कर सकती है? तो अगर इतना है तो कम से कम ऑप्शन दो, देश की जनता में रेफरेंडम कराओ, रेफरेंडम कराओ कि कितने लोग देना चाहते हैं। भाई अभी देश में लिटरेसी रेट ही आप देख लीजिए, ट्राइबल बैकवर्ड एरियाज ग्रामीण क्षेत्रों में अभी क ख ग आ नहीं रहा है, आप कंप्यूटर से सो वोट दिलवा रहे हैं। तो इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है। और इसमें बहुत तरह के सूचनाएं हम लोग के पास हैं और सोशल मीडिया, अखबार, तमाम माध्यम से, और हम लोग को लग रहा है कि ये लोकशाही के लिए ठीक नहीं है, खतरा है, इसलिए EVM should be banned और इसके जगह बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए।
भले ही अंतिम परिणाम आ गए हैं, लेकिन लोगों को खासकर
नहीं, परिणाम के बीच ही आप सात चरण में देखिए ना, फर्स्ट फोर फेज में ही क्विंट का रिपोर्ट है कि तीन सौ तिहत्तर, क्विंट ने पूरा मेल का आपने जिक्र किया कि मैंने सवाल भेजा उनको, ना वो जवाब नहीं आया।
उन पर पड़े वोट और गिने गए वोटों में फर्क आ रहा है।
हाँ हाँ बहुत आ रहा है। तो ये हम अपने मन से थोड़ी कर रहे हैं, अखबार कई रिपोर्ट छाप रहे हैं कि EVM इधर से उधर घूम रहा है, कहीं खो गया, कहीं कुछ हो गया। इसके पहले भी बाईस पार्टियां कोर्ट में गई थी। तो कई जब जब रिपोर्ट्स हम लोग देख रहे हैं तब मुझे लग रहा है कि इसमें डाउट है और इलेक्शन कमीशन निष्पक्ष नहीं रहा। जो नोट ऑफ डाइसेंट था, जो उनको ओपिनियन रिकॉर्ड नहीं की गई, ये भी एक तरह से गैर संवैधानिक है। जज भी जब लिखता है ना, जब दो जज बैठता है, अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है तो दोनों के हाँ।
ओपिनियन है, लवासा जी ने जिसका जिक्र किया उस पर हम अभी आखिर में चर्चा करते हैं। इसका ध्यान देने की बात है कि बदायूं में धर्मेंद्र यादव ने भी इस बात को दिखाया कि एक विधानसभा में जितने वोट पड़े थे आठ हज़ार ज़्यादा वोटों की गिनती हुई। आ, सवाल इसलिए भी आपसे ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप दिल्ली सरकार आ, में हैं और सबसे पहले आम आदमी पार्टी जिस तरह से EVM के खिलाफ बार बार सौरभ भारद्वाज ने तो एक डेमो डेमो भी दिखाया था कि किस तरह से EVM हैक हो सकती है, हो सकता है। तो अभी चुनाव लोकसभा का आप लोग नहीं रोक सके, विधानसभा के चुनाव होने हैं, क्या EVM को हटाना संभव लग रहा है या फिर उसी में सबने अपने अपने विकल्प ढूंढ लिए हैं कि इस बार छोड़ देंगे तो हम जीत जाएंगे? विपक्षी दलों का कितना हौसला लग रहा है?
नहीं, मुझे लगता है ये ऐसी बात नहीं है कि ये सोच के छोड़ दिया कि अब की बार जीत जाएंगे तो, बल्कि सच ये है कि लोगों का भरोसा EVM के प्रति अब ख़त्म हो रहा है। और दूसरी बात देखिए, प्रजातंत्र के अंदर जनता का चुनाव में भरोसा होना बहुत ज़रूरी है। मैं समझता हूँ अगर जनता ज़्यादातर अगर ये चाहती है कि बैलेट पेपर से चुनाव हो तो बैलेट पेपर से होना चाहिए। मैं तो ये कहता हूँ, जैसा अभी डॉक्टर रतनलाल कह रहे थे कि ये रेफरेंडम होना चाहिए पूरे देश में कि कितने लोग हैं जो मशीन से चुनाव चाहते हैं, कितने लोग हैं जो बैलेट पेपर से चुनाव चाहते हैं। और बल्कि ये भी होना चाहिए जिसकी जैसी इच्छा वैसे डले। अगर कई जगह ऐसा सिस्टम है कि जिसको बैलेट से डालना हो बैलेट से डाल दे, जिसको मशीन पे डालना हो मशीन पे डाल दे, तो उसमें बुराई क्या है?
अगर चेक से पेमेंट देनी है चेक से दे दे, कैश देनी है कैश दे दे।
अगर इसका जवाब दें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से या फिर चुनाव आयोग भी अब लगभग उसी तरह की भाषा बोलती है, वो लोग कहें कि बुरी हार हुई है आम आदमी पार्टी की या कांग्रेस की, इसलिए ये लोग कर रहे हैं, मशीन और मशीनरी में कहीं कोई गड़बड़ी ही नहीं है, तब आप लोग क्या कैसे यकीन दिलाएंगे लोगों को कि सिर्फ हार का मामला नहीं है, अविश्वास के?
सवाल हमारी हमारी पार्टी का या कांग्रेस का या किसी और पार्टी के बोलने का नहीं है। सवाल है कि जो मत पे गिनती, मतदान केंद्र पर गिनती दिखाई गई है कितनी वोट पड़ी और वोट जो मशीन दिखा रही है गिनते वक्त उसमें जो इतना बड़ा डिफरेंस है, वो डिफरेंस क्या संदेह पैदा नहीं करता? क्या इस पे चुनाव आयोग को कुछ अपना जवाब नहीं देना चाहिए? क्या चुनाव आयोग को ये ध्यान नहीं रखना चाहिए कि वो संवैधानिक संस्था है और उसकी जिम्मेदारी बनती है देश की जनता के विश्वास को कायम रखना? जो जनता चाहती है कि फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होना चाहिए, साफ स्वच्छ और पारदर्शी चुनाव होना चाहिए, तो उसको मेंटेन करना क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी नहीं बनती? और जिस तरह मशीनें मतलब बिना किसी सिक्योरिटीज़ के इस तरह कोई ऑटो में जा रहा है लेके, कोई कैसे जा रहा है, वो जो दिखाई गई हैं लाइव उसकी रिकॉर्डिंग्स जो जगह जगह देखने को मिली हैं, वो क्या संदेह पैदा नहीं करती? तो क्या उनकी जिम्मेदारी है संदेह को ख़त्म करें? ये उनकी जिम्मेदारी बनती है। और प्रजातंत्र में लोगों को अपने वोट पे भरोसा होना बहुत ज़रूरी है कि हम जिसको वोट डाल रहे हैं वहीं पे वोट जा रहा है।
ये विषमताओं से भरे इस देश में एक ही ऐसा अधिकार था जो सबके लिए बराबर रहा, जिसकी सबकी ताकत एक जैसी थी। अगर उस पर भी संदेह पैदा हो जाएगा तो फिर लोकतंत्र में विश्वास लोगों का खत्म हो जाएगा। हम सवाल करते हैं सूरज मंडल जी से, यूपी बिहार में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की चर्चा हो रही थी वो कहा जा रहा था महागठबंधन, और दोनों जगह अपनी अपनी तरह की मजबूती थी। खासकर यूपी में तो सपा और बसपा के आ जाने के बाद कई बार आप जब ज़मीन पे जाते थे तो सिर्फ महागठबंधन महागठबंधन दिखाई देता था। वहाँ क्या दिक्कत आई? वहाँ किसी तरह की सियासी चूक है या लग रहा है वहाँ भी मशीन और मशीनरी के जरिए या पूरा सिस्टम और सरकारी व्यवस्था के जरिए कुछ खेल हुआ है यूपी बिहार के संदर्भ?
हार जीत कुछ वोटों, कुछ हज़ार वोटों का होता तो जाहिर है ये वोटों के कारण होता। जिन सीटों पर जो महागठबंधन या गठबंधन के रैलियां हो रही थी, वहाँ लोगों को पैर रखने का जगह नहीं था, जहाँ पर ये भारतीय जनता पार्टी के लोगों को लोग नहीं मिल रहे थे। सोनीपत जैसे लोग जगह पे प्रधानमंत्री का जो रैली है उसमें खाली कुर्सियां केवल थी। तो वाकई में ये चुनाव आयोग तो सही बोल रहा है कि भूत प्रेत आके वोट दिए क्या? जो समीकरण है आज भी, जो जिस हिसाब से पार्टियों के अपने वोट बैंक्स हैं, उस हिसाब से कई बार जीत होती है, हार होती है, उसमें कोई अलग राय नहीं। लेकिन वो जीत हार का तय, जैसे मधेपुरा में पचास हज़ार, अररिया में पचहत्तर हज़ार, इस तरह का पिछले दो तीन चुनाव में देखा गया है। और अचानक ढाई लाख पौने तीन लाख से शरद यादव जैसे व्यक्ति मधेपुरा में हारते हैं, धर्मेंद्र यादव जैसे जो व्यक्ति सामाजिक न्याय के लिए लड़ते हैं उनको हराया जाता है। तो ये बात स्पष्ट है और एक बात जो मंत्री महोदय ने कही, सही कही कि जो प्रक्रिया है किसी भी EVM ले जाने का, उसका एक गाइडलाइन है। अंडर पुलिस प्रोटेक्शन और एंट्री होगा और आप जो जहाँ ले जा रहे हैं, अगर खाली भी है, उपयोग नहीं हुआ है, उसको कहाँ रखना है, उसका दिशा निर्देश चुनाव आयोग द्वारा लिखित रूप में प्रमाणिकता के साथ मौजूद है। और कुरैशी साहब ने उसको, उस पेजेस को ट्वीट भी किया था। आप उसको खुद नहीं फॉलो कर रहे हैं। तो ये संदेह क्या ये आ, मैं समझता हूँ दाल में काला नहीं एंटायर दाल ही काला।
मशीन पर भी शक है और सिस्टम पर भी शक है।
System.
कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा है बड़ी जीत पर जब सवाल उठ रहे हैं तो बीजेपी ने या आ, संस्थाओं ने भी तो सोचा होगा कि इतनी ही बड़ी जीत करा दीजिए कि जिससे यकीन मतलब उस पर सवाल ही करना बंद हो जाए। क्या ये रहा या दूसरी बात? क्योंकि फॉर्मूले के तहत अगर सेफोलॉजी के जो आकलन पहले से करते हैं और जो बाद में विश्लेषण करने बैठते हैं, वो मानते हैं कि जब जीत का अंतर बहुत बड़ा है तो वहाँ छोटे मोटे खेल नहीं किए गए होंगे, क्योंकि कोई जीतना चाहेगा तो तीन लाख वोट पाने वाले से जीतने के लिए साढ़े तीन लाख वोट पाना चाहेगा, क्यों सात लाख का रिस्क लेगा? दोनों में सच्चाई क्या है? मतलब क्या सच में यूपी बिहार के संदर्भ में?
ऐसा है नहीं, हम सुन लीजिए। अमेरिका के किसी प्रवक्ता ने अभी दो दिन पहले कहा है कि यहाँ फेयर हुआ है चुनाव।
हम्म,
उनको कहने की ज़रूरत क्यों पड़ी? आप इतना ही फेयर है तो मैं चुनौती देता हूँ कि अमेरिका में EVM मशीन से चुनाव करा लें।
हम्म,
क्यों नहीं कराते हैं? तो मेरा दावा है, इस स्टेटमेंट से ही लग रहा है कि इस पूरे भारत के चुनाव में कई इंटरनेशनल एजेंसीज इसमें शामिल रही हैं और बड़े पैमाने पे इसमें बड़े बड़े डील्स होंगे। अभी देखिएगा, अभी अमेरिका का अभी क्या हुआ, भारत को निकाल दिया है किस ग्रुप से, कौन से ग्रुप से Suraj ji?
Most favoured nation.
Most favoured nation से निकाल दिया है। तो ये बड़े बड़े अभी खेल अभी देखिए, बड़े बड़े बिजनेस होंगे, बड़े बड़े डील्स होंगे। तो ये इसमें बहुत सारी इंटरनेशनल चिप कौन कंपनी बना रही है यहाँ, जब पूरे सरकारी डेटा हैक हो जा रहा है, आंकड़े सरकार के पूरे आपने देखा वो हैक हो गया पूरा, कंप्यूटर हैक कर लेता है पूरा, सरकार की सरकारी हैक हो जाती है। तो इस चिप कौन सी बड़ी बात है जहाँ पे कि पॉपुलेशन इस एटी परसेंट जो है वो पढ़ा लिखा नहीं है, तो उसको क्या पता है यहाँ पे सरकारी लोग भी कैसे काम किए वो भी हम जानते हैं। तो EVM जो है इस इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा फ्रॉड है। और मैं कह रहा हूँ कि जब से ही बहुजनों को वोट देने का चस्का लग गया है, जब से लाइन में खड़े हुए वोट देने के लिए, तब से इसमें, इसीलिए मैं कह रहा हूँ इसमें खाली नहीं कई एजेंसीज इसमें शामिल हैं, तब से उनकी वोट की चोरी EVM के थ्रू हो रही है। और ये जब सारे रिपोर्ट्स ऑलमोस्ट आ गए हैं, बहुत सारे रिपोर्ट्स आ गए, उसके बेसिस पे हमारा कॉन्फ्रेंस था, आपसे बात कर रहा हूँ कि अगर इसी को लगता है कि नहीं सब गलत कह रहा है तो सबके ऊपर मुकदमा कर दे, सारे अखबार में मुकदमा कर दे, जितने और टेलीविज़न वालों ने दिखाया है मुकदमा कर दे, हम लोग पर भी कर दे, बोल दे कि नहीं एकदम हमारी तानाशाही है।
हम्म, और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उन पर।
भाई आप पूंजीवाद में रहते हैं, पूंजीवाद विकल्प देता है कि टू बी एच के लेंगे, थ्री बी एच के लेंगे, दो खरीदेंगे एक फ्री है, एक के साथ एक फ्री है। तो हमारा वोट देने का फंडामेंटल राइट है। मेरा मन करा कि नहीं हम देंगे वोट कागज़ में ही देंगे, बैलेट पेपर में, तो आप कैसे डिक्टेट कर सकते हैं कि आप मशीन में ही वोट दीजिए?
ये ये बहुत ज़रूरी इसलिए है क्योंकि तब तो मशीन का विकल्प भी नहीं था जब अधिकार दिए गए तो मशीन कैसे अनिवार्यता हो सकती? मशीन तो कम से कम अनिवार्यता नहीं हो सकती। हम आखिरी दौर में आते हैं अभी मान लीजिए विधानसभा चुनाव है दिल्ली में और लोकसभा चुनाव तो चला गया। विधानसभा चुनाव में दिल्ली में जीत जाएँ और बिहार में इसी तरह दिखा दे कि वहाँ पे आरजेडी जीत गई है, विश्वास बनाने रखने के लिए इस तरह से हो जाए, तब भी क्या आप लोग मांग करेंगे कि राज्यों के चुनाव परिणाम कुछ भी हों, हमें उससे नहीं मतलब है, हमें पूरी तरह से शक है, किसी रिजल्ट से नहीं फर्क पड़ेगा।
सवाल बिहार में चुनाव में किसी एक पार्टी के जीत जाने का या दिल्ली में किसी एक पार्टी के जीत जाने का नहीं है। सवाल है जो मतदाता है उसको ये भरोसा होना चाहिए कि उसने जिसको वोट दी है वो वोट वहीं पे गई है। अगर वो विश्वास बैलेट पेपर से आता है तो बैलेट पेपर की बहाली होनी चाहिए, ये मेरा इस पे मत है।
बिल्कुल, कहने का मतलब ये है कि आ, कुछ भी हो अधिकार पे डटे रहना। आखिर आखिर सवाल ये है, अभी जो चुनाव हुए हैं, जो रिजल्ट आए हैं, अब अभी तो उस पर सरकार भी बन गई है तो उसे बदला नहीं जा सकता एक मोटे तौर पर। क्या क्या भविष्य दिख रहा है राजनीतिक दलों के एक साथ आने का कुछ मुद्दों पर, या फिर अभी ये भी ऐसे बिखराव की स्थिति रहेगी?
देखिए, मुझे लगता है कि कॉमन जो इश्यूज़ हैं, जो जायज़ इश्यूज़ हैं, और जहां संविधान की रक्षा की और, और संविधान को बचाने की बात है, जहां लोकतंत्र को बचाने की बात है, जहां आपसी भाईचारे को बचाए रखने की बात है, वहां पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ के सबको एकजुट होना चाहिए, सही मुद्दों पे एकजुट होना चाहिए। केंद्र की सरकार भी अगर कोई बहुत अच्छा काम कर रही है, जनता के हित में है और संविधान के मुताबिक है, तो ऐसी जगह पे उसको सपोर्ट भी करना चाहिए। लेकिन अगर संविधान के खिलाफ है, जनता के खिलाफ कोई काम होता है, तो एकजुट होकर सबको उसका विरोध भी करना चाहिए।
कुछ मुद्दों पर एकजुटता होनी होगी। सूरज मंडल जी, क्या लग रहा है जो परिणाम आ गए हैं, अब उस पर सरकार भी बन चुकी है, कैसे लग रहा है, बिखराव दिख रहा है या एकजुटता किसी तरह की दिख रही विपक्ष में, कम से कम मुद्दों पर?
विपक्ष में तो सिर्फ डर का माहौल दिख रहा है, वो बोलना नहीं चाह रहे हैं, सही बात बोलने में डर रहे हैं। किस चीज़ का डर है ये हम लोग नहीं समझ पा रहे हैं। संभवतः वो ये डिमोरलाइज्ड हैं, उनको इस बुरी तरीके से हराया गया है या दिखाया गया है कि आप हारे हैं, कि वो वो कॉन्फिडेंस उनमें नहीं पैदा हो रहा है कि वो दोबारा। हम तो समाज के अंग हैं और समाज के साथ उठते बैठते हैं, तो हमें पता है कि लोगों में इस पर रोष है और उस रोष को प्रकट करना हमारा दायित्व है। और मैं समझता हूँ कि राजनीतिक दलों का भी ये दायित्व होना चाहिए कि अपने लोगों के बीच में जाए और पूछे तो सही, सर्वे तो कराए। पुण्य प्रसून वाजपेयी ने लिखा है, अपने ट्वीट भी किया था और बहुत अच्छा किया था कि ये जो माहौल है इतना हतप्रभ होने के बजाय आप अपने लोगों से पूछिए, जाके सर्वे कराइए कि किसको वोट दिया था। एक पर्टिकुलर सेगमेंट चुनिए, उसमें एक बूथ चुनिए और वहाँ का मिलान कीजिए, एक सर्वे तो हो सकता है। तो ये जी।
देखिए, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी के लोगों को भी इस रिज़ल्ट पे भरोसा नहीं हो रहा। वो भी आश्वस्त नहीं थे कि उनकी सरकार बहुमत से आएगी। तो कुछ तो गड़बड़ है। उनको खुद को भरोसा नहीं है, इसलिए वो उतना बड़े पैमाने में सेलिब्रेट भी नहीं किया उन्होंने। वरना जैसे कोई सरकार बनती तो जो खुशी का माहौल, जो चेहरे पे खुशी दिखती है, वो तो जिस जिस वक्त टीवी पे वो रिज़ल्ट आ रहे थे उसके बाद भी लोगों के चेहरे पे वो खुशी नहीं है। अगर मेजोरिटी किसी सरकार को बनाने की तरफ़ होती है तो लोग खुश होते हैं। आम आदमी पार्टी की दिल्ली में सरकार बनी तो दिल्ली में ट्रेन में, बसों में, मेट्रो में लोग खुश थे कि यार आम आम लोगों की सर, पार्टी की सरकार बन गई है। तो अगर लोग इतने बड़ी मात्रा में वोट देने किसी को जिताने के तो उनके चेहरे पे खुश, खुशी क्यों नज़र नहीं आ रही है?
ये बहुत ज़रूरी सवाल है कि एक ऐसे देश में जहाँ पर इतने राजनीतिक दल हों, पिछले तीस सालों से एक बार का अपवाद छोड़ा जाए तो किसी की बहुमत की सरकार नहीं बन रही, इतनी बड़ी जीत होती है और लोग उस तरह से उत्साहित नहीं दिखते। तो हैरानी होती है कि आ, ऐसा क्या है कि लोग आ, अभी एक तरह से विपक्ष वाले तो मान लीजिए कहा जाए कि हार से एक तरह से सदमे में है, लेकिन जीतने वाले भी उस तरह से उत्साहित नहीं दिख रहे हैं। हो सकता है उन्हें मैनेजमेंट की खबर नहीं गई हो, या हो सकता है उन्हें वो सब प्लानिंग ना पता चल रही हो जो पार्टियाँ कर रही हैं और किस तरह से रिजल्ट आने वाला है। फिर भी अब देखा जाएगा, दिल्ली में चुनाव है, बिहार में चुनाव है, और सबसे ज़रूरी ये है कि देश भर में अलग अलग राज्यों के चुनाव होंगे, पाँच साल बाद फिर से आम चुनाव होगा। कैसी एकजुटता दिखती विपक्ष, क्या इन सब चीज़ों से लड़ने के लिए कोई ना कोई उपाय निकालने में सफल होता है या नहीं? धन्यवाद।